हेलो गाइस, मैं हुसैन और आप देख रहे हैं Hardware Mana। आज मेरे पास एक लैपटॉप है जो बहुत ही महंगा लैपटॉप है, मैं पहले बताना चाहता हूँ। It's a three lakh rupees laptop, लेकिन ये जिस लैपटॉप के साथ कम्पीट करने की कोशिश कर रहा है ना, वो भी बहुत ज़्यादा महंगा है। एंड मैं बात कर रहा हूँ एप्पल के मैकबुक प्रो की। एंड ये जो लैपटॉप है ये है सैमसंग का galaxybook 3 ultra, Intel Evo based laptop है। एंड ये आता है 3900H के साथ, RTX 4070 के साथ, एंड एक बहुत ही प्यारी 3K super AMOLED display के साथ जो 120 हर्ट्ज तक जा सकती है टू ऐड। लेकिन अगर आपको ना एप्पल के मैकबुक से कम्पीट करना है तो आपको भी अपना बेस्ट डिलीवर करना पड़ेगा। सो, ये लैपटॉप मैं ऑलमोस्ट एक महीने से यूज़ कर रहा हूँ। एंड ये जो वीडियो है this is not a performance review. तो इस लैपटॉप की अगर आपको ना परफॉर्मेंस वगैरह बहुत ही डिटेल में चाहिए, बहुत ही बेंचमार्क्स वगैरह चेक करना है, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक डाली है, तो वहाँ पर जाके आप ज़रूर चेक कर सकते हो। मैं यहाँ पे बेसिकली बताना चाहता हूँ कि विंडोज़ बेस्ड मैकबुक प्रो कैसा होगा या फिर कैसा एक्सपीरियंस रहा है मेरे साथ। तो let's start with the build quality. हम सबको पता है एप्पल की जो बिल्ड क्वालिटी वो कमाल की है, ठीक है। एप्पल मैकबुक कोई भी उठा लो, मैकबुक प्रो, मैकबुक एयर, कुछ भी उठा लो, it's always high quality aluminium माल। एंड ये जो सैमसंग ने यहाँ पे जो डिलीवर किया है ये ऑलमोस्ट उसको मतलब टच कर रहा है। एंड मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे एक फुल एल्यूमिनियम बिल्ड की, बहुत ही slim design for the power house जो ये है, फॉर एग्जांपल 3900H या फिर RTX 4070 के साथ जो आता है बेसिक स्पेसिफिकेशन की बात करें तो, तो उसके हिसाब से जो बिल्ड इन्होंने प्रोवाइड किया, तो कोई फ्लेक्स वगैरह नहीं है। जो डेंसिटी है, मतलब जब आप इसको लिफ्ट करते हैं ना, it feels very dense, it feels very premium. Build quality के मामले में मुझे कोई कमी नहीं है, इट्स वेरी शार्प, मतलब जहाँ पे शार्प होना चाहिए, एजेस वगैरह बहुत ही अच्छी शार्प तरीके से, लेकिन बहुत ही सुंदर राउंडेड कॉर्नर्स भी है। जो बॉटम प्लेट वगैरह है वो बहुत ही सुंदर तरीके से कट वगैरह किया गया है इसको। I think Samsung almost matches Apple यहाँ पे, मुझे कोई कंप्लेन नहीं है यहाँ पे, एक्सेप्ट फॉर वन थिंग, ये कुछ ज़्यादा ही हिलता है। मतलब इसका अगर आप वॉबल देखें ना, तो जैसे आप देख रहे हैं ये कुछ ज़्यादा ही वॉबल करता है, तो ये मुझे लगा कि थोड़ा सा ज़रूर इंप्रूव कर सकते थे। अदरवाइज़ मतलब जब आप हिंज को ओपन करते हैं इट फील्स नाइस, लेकिन थोड़ा सा ऐसा लगता है थोड़ा प्लेस ज़्यादा है यहाँ पे। तो एक जगह जहाँ पे ये एप्पल से थोड़ा ज़्यादा बेटर है वो है इसकी स्क्रीन। तो एक 16 इंच का लैपटॉप है, ठीक है। ये एक 16:10 एस्पेक्ट रेशियो वाली स्क्रीन के साथ आता है, यानी थोड़ा सा ऊंचा ज़्यादा है ट्रेडिशनल लैपटॉप की स्क्रीन से। 3K रेजोल्यूशन की डिस्प्ले है और 120 हर्ट्ज तक जा सकती है। और ये एक सुपर AMOLED Display, यानी वही AMOLED टेक्नोलॉजी जो आपको ना सैमसंग गैलेक्सी फोन्स में आपको मिलती है। This is more of a creator laptop as a work horse laptop, जहाँ पे आप बहुत अच्छी वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा फोटो एडिटिंग कर सकते हैं, स्प्रेडशीट पे परफॉर्मेंस निकाल सकते हैं, एक्सेल पे परफॉर्मेंस निकाल सकते हैं। लेकिन जो स्क्रीन है ना, चाहे आपने वहाँ पे सिर्फ माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस खोला हुआ है या फिर आप मूवी देख रहे हैं या फिर आप गेम कर रहे हैं, आपको मज़ा आने वाला है बिकॉज ये बहुत ही प्यारी स्क्रीन है। मतलब एक्सप्रेस करना थोड़ा मुश्किल है। आप समझ लीजिए आपकी जो सैमसंग S24 या S23 की जो स्क्रीन है ना, उसको आप 16 इंच की कर लो, वैसे आपको है ना स्क्रीन मिलती है। क्लीन दिखती है, बहुत ज़्यादा शार्प दिखती है, कोई मोशन ब्लर वगैरह आपको ज़्यादा नहीं दिखता बिकॉज ओलेड का वो एडवांटेज होता है कि किसी भी दूसरे स्क्रीन टाइप से ये ज़्यादा रिस्पॉन्सिव होता है। मूवीज़ वगैरह देखने के टाइम नॉर्मल लैपटॉप से क्या होता है ना, ऊपर नीचे ब्लैक बार्स वगैरह बनते हैं, वहाँ पर थोड़ा अनोइंग हो जाता है बिकॉज वो थोड़ा ग्रे दिखता है। यहाँ पे ऐसा नहीं है, ये बिल्कुल क्लीन दिखता है unless there some light in your room, because ये स्क्रीन ग्लॉसी है। वो जो मैं कह रहा था ना शार्प दिखती है स्क्रीन, उसका मेन रीज़न ये है कि ये ग्लॉसी डिस्प्ले है, तो जो पीछे से लाइट आ रही है ना, मतलब स्क्रीन के एक्चुअल लाइट आ रही है, वो किसी भी तरीके से इंटरफेयर नहीं कर रही आपके किसी डिफ्यूजन लेयर से। तो एंटी रिफ्लेक्टिव कोटिंग क्या करती है, स्क्रीन को थोड़ा सा ब्लर कर देती है ताकि वो रिफ्लेक्शंस गायब हो सके। एंड बेजल्स वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा पतले हैं एंड राउंडेड एजेस स्क्रीन पे। So it's an interesting experience, लेकिन टेक्निकली आप है ना, आपको आपने जितने पिक्सल्स के लिए पैसे दिए थे आपको सारे पिक्सल्स नहीं मिल रहे, तो इसके अगेंस्ट में केस होना चाहिए, I don't know. तो जल्दी से ट्रैक पैड और कीबोर्ड की बात करते हैं। This is easily the largest track pad जो मैंने किसी विंडोज बेस्ड लैपटॉप में देखा है। To give you an idea, ये ऑलमोस्ट मेरे हाथ जितना बड़ा ट्रैक पैड है, तो ये बहुत बड़ा है एंड ये बहुत ज़्यादा बड़ा है, मतलब यही सबसे किसी खास बात है। बिल्ड क्वालिटी मतलब जो क्लिक्स वगैरह है वो अच्छे फील होता है, लेकिन देयर इज़ वन इशू जो मेरे ख्याल से मुझे बहुत ज़्यादा इसमें डिसअपॉइंट किया। ये फील रिस्पॉन्सिव उतना नहीं होता जितना इसको होना चाहिए था। ये बड़ा ट्रैक पैड है, इसको यूज़ करने का मन करता है, लेकिन ऐसा लगा जैसे इसमें ऑलमोस्ट एक इनपुट लैग है। हंड्रेड परसेंट कनेक्शन है ना जो आपका टच और जो स्क्रीन पे दिख रहा है, ऐसा लगता है वहाँ पे कुछ ना कुछ इनपुट लैग है। मतलब इसे सस्ते लैपटॉप से मैंने ज़्यादा अच्छे ट्रैक पैड मतलब in terms of input response वगैरह में देखे हैं। यहाँ पे एक फुल साइज कीबोर्ड है, नम पैड वगैरह काफ़ी अच्छी तरह लेआउट है, कोई वो ऐसे छोटे छोटे है ना कंजूसी नहीं की गई बटन्स को डालने में, तो वो मुझे अच्छा लगा देख के। यहाँ पे there is also backlight, white backlight है, आज भी नहीं है अनफॉर्चुनेटली, gaming laptop नहीं है, क्या कर सकते हैं। लेआउट वगैरह काफ़ी अच्छा, लेकिन मुझे एक चीज़ ने परेशान किया, वो था इसका स्पेस बार। इसका स्पेस बार बहुत ही सस्ता साउंड करता है, मतलब ऐसा लगता है जैसे कुछ रैटल कर रहा है अंदर, जैसे वो सस्ते होते हैं ना, सस्ते मैकेनिकल कीबोर्ड आवाज़ करते हैं, तो वैसा आवाज़ करता है। मुझे पता क्या अजीब लगता है, सैमसंग और एप्पल दोनों ही मार्केट लीडर्स है जब है ना हम लोग फ़ोन कैमरास की बात करते हैं, लेकिन उनके जो लैपटॉप्स के कैमराज हैं, वेबकैम्स वगैरह, वो इस क्वालिटी के आपको मिलते हैं। I know limitation होती है, फिजिकल लिमिटेशन होती है हमारे लैपटॉप बेजल्स वगैरह की, लेकिन मेरे ख्याल से इतना आर एन डी वगैरह कर ही रहे हैं, इतना विजन प्रो वगैरह लॉन्च कर रहे हैं, तो यहाँ पे कुछ ना कुछ तो इनोवेशन जरूर कर सकते हैं। बट अदरवाइज जो क्वालिटी है, एक टेन एटी पी वेबकैम है, यहाँ पे क्वालिटी मैं कहूँगा कलर्स मुझे काफ़ी एक्यूरेट लगे एंड स्मूथनेस भी जनरली अच्छी है, but it's still better than most other Windows based webcams. लेकिन एक चीज़ ज़रूर मिसिंग है यहाँ पे, वो है विंडोज़ हेलो का login feature. There is no space for I R sensors वगैरह, तो आपको है ना अपने पुराने तरीके से आदम ज़माने के फिंगरप्रिंट सेंसर वगैरह को ही यूज़ करना पड़ेगा। अब ये कहना गलत तो नहीं होगा कि जो एप्पल है वो सबसे बेस्ट नहीं है जब हम लोग आईओ वगैरह की बात करते हैं। यहाँ पे सैमसंग ने कुछ ज़्यादा ही कॉपी कर लिया एप्पल को, मेरे ख्याल से उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था। मैं ये बात कर रहा हूँ कि यहाँ पे जो आईओ सिलेक्शन है वो थोड़ी सी और ज़्यादा रोबस्ट हो सकती थी। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे दो थंडरबोल्ट फोर पोर्ट्स है, अच्छी बात है। यहाँ पे एक H D M I port भी है, यहाँ पे एक U S B type A port है, यहाँ पे एक ऑडियो कॉम्बो जैक है, यहाँ पे एक micro S D card slot है, जो मुझे सोच के थोड़ी सी हैरानी हो रही कि this is a creative focus laptop. ठीक है, एक क्रिएटिव लैपटॉप में माइक्रो एस डी कार्ड डाल के क्या फ़ायदा, बड़े में छोटा डाल सकते हैं, छोटे में बड़ा नहीं डाल सकते, तो ये मिस्ड अपॉर्चुनिटी है। दूसरी तरफ बिकॉज यहाँ पे यूएसबी चार्जिंग है ना, एंड ओनली यूएसबी चार्जिंग, यहाँ पे डीसी चार्जिंग नहीं है, तो जो चार्जर है वो यूएसबी के साथ ही कनेक्ट होता है। तो अगर आप इसको चार्ज करते हैं तो आपका एक थंडरबोल्ट फोर, फोर पोर्ट बिजी हो जाता है चार्जिंग के लिए, तो अनोइंग हो जाता है ऑनेस्टली। दो यूएसबी ए पोर्ट्स होने चाहिए, चार यूएसबी पोर्ट्स तो होने चाहिए डेडिकेटेड। ऑल्सो यहाँ पे कोई भी लैन पोर्ट नहीं है, मतलब इथरनेट पोर्ट नहीं है, क्लियर इंडिकेशन है कि gaming laptop नहीं है। This is a wireless only connectivity option. तो कमिंग टू द स्पीकर्स, यहाँ पे मेरी एक्सपेक्टेशन ज़्यादा थी, ये ऑलमोस्ट एक्सपेक्टेशन को टच कर रहा था, बट वापस ही नीचे आ गया बिकॉज इसके जो स्पीकर्स है वो जनरली अच्छा साउंड करते हैं, लेकिन देयर is this issue की बेस नहीं है। Windows Laptops का कर्स है, there is no bass. 14 inch का मैकबुक भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा साउंड करता है यहाँ से। ये कई सारे Windows Laptop जो बड़े चौड़े विंडोज़ gaming laptop हैं उनसे काफ़ी अच्छा साउंड करता, ज़्यादा अच्छा साउंड करता है, लेकिन बेस नोट्स जब आते हैं ना वहाँ पे ये थोड़ा सा लगता है हॉलो साउंड करता है। तो दूसरी तरफ ये जो लैपटॉप है ये एक्चुअली एक इंटेल ईवो प्लेटफॉर्म पे बेस्ड लैपटॉप है। इंटेल ईवो क्या है कि एक सर्टिफिकेशन प्रोग्राम है इंटेल की तरफ से जो दूसरे लैपटॉप मैन्युफैक्चरर के साथ मिलकर काम करती है ताकि उनके जो लैपटॉप्स है वो एक कुछ सर्टेन स्टैंडर्ड्स के साथ आए। तो ये लैपटॉप भी उसमें से एक है। तो जैसे मैंने बताया बिल्ड क्वालिटी वगैरह अच्छा है, तो इंटेल ईवो प्लेटफॉर्म में कुछ रिक्वायरमेंट्स में से एक क्या है कि स्लिम एंड क्वाइट प्रोफाइल, मतलब आवाज़ वगैरह ज़्यादा ना करे, शोर ज़्यादा ना करे, स्क्रीन की क्वालिटी एक सर्टेन लेवल पे अच्छी होनी चाहिए, जल्दी शट डाउन पे जाए, जल्दी रीस्टार्ट हो, जल्दी है ना लॉग इन वगैरह पे जाए। एंड ये लैपटॉप एक्चुअली अच्छा परफॉर्म करता है, मतलब जैसे इसकी लिड खोलो ना बिल्कुल इंस्टेंटली ये आपके सामने मतलब लॉग इन स्क्रीन वगैरह आ जाती है। ऐसा लगता है बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है। आप इसको स्लीप पे लगाओ जल्दी से स्लीप पे चला जाता है, कभी ऐसा कुछ लगा नहीं कि लैग हो रहा है, मैंने स्क्रीन खोली वो एक सेकंड ले रहा उसके बाद ओपन हुआ। तो जो रिस्पॉन्सिवनेस वाली चीज़ है ना वो डेफिनेटली यहाँ पे एग्जिस्ट करती है। पावर रेटिंग काफ़ी ज़्यादा कट है, 3900H सिर्फ लिमिटेड है 75 वॉट्स मैक्स के लिए, और जो हमारा 4070 भी है वो भी मुश्किल से ना 60-70 वॉट्स के लिए ही कॉन्फ़िगर्ड है, बहुत ज़्यादा वॉट्स वॉटेज यहाँ पे नहीं है। नाम की परफॉर्मेंस है ना 4070 जितनी परफॉर्मेंस नहीं मिलने वाली, उसकी सिर्फ आधी परफॉर्मेंस मिलेगी। क्यूडा कोर्स पूरे मिलने वाले। उसका एडवांटेज ये होने वाला है कि आपको मेमोरी इंटेंसिव टास्क में वीडियो एडिटिंग वगैरह में काफ़ी मदद होने वाली है, फोटोशॉप वगैरह में काफ़ी मदद होने वाली है। तो ये जो 4070 है this acts more like an accelerator and ये एक डेडिकेटेड परफॉर्मेंस जीपीयू की तरह काम नहीं करता। इसका मतलब ये है कि सीपीयू को सपोर्ट करने के लिए ज़्यादा है, not to deliver you the extreme gaming performance. तो वो एक बहुत बड़ी लिमिटेशन है, तो ये गेमिंग के लिए ऑब्वियसली नहीं बना, लेकिन एडिटिंग वगैरह में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। फोटोशॉप पे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, या फिर आप कह रहे मैंने थोड़ा सा डाविंची भी इस पर ट्राई किया तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, वहाँ पे बिल्कुल अच्छा काम ये करता है। तो वो जो वहाँ पे पावर कट किया गया है ना उसकी वजह से दो एडवांटेज आते हैं। एक पहली चीज़ बैटरी लाइफ इस लैपटॉप की काफ़ी अच्छी है for the performance it delivers. मुझे ईजिली साढ़े पाँच घंटे के ऊपर परफॉर्मेंस बैटरी परफॉर्मेंस मिल रही थी, पाँच छः घंटे बिना किसी चार्ज के इसको यूज़ करा। एंड मैं बात करूँ लेट्स से बहुत ज़्यादा मूवी वॉचिंग की, बहुत ज़्यादा यूट्यूब वॉचिंग की, बहुत देर ना जैसे वेब ब्राउज वगैरह कुछ कर लिया, कोई आर्टिकल्स वगैरह देख लिए, या फिर पीछे म्यूजिक चल रहा है, मैं पॉडकास्ट वगैरह इसको लगा के छोड़ रहा हूँ, स्क्रीन ऑन करके छोड़ रहा हूँ, एंड स्क्रीन भी लाइक ऑलमोस्ट 90% ब्राइटनेस पे पाँच घंटे तक की बैटरी लाइफ, छः घंटे की बैटरी लाइफ देना इज़ प्रीटी डिसेंट। मैं इसलिए कर रहा हूँ कि बिकॉज जनरली इस प्राइस रेंज के लैपटॉप्स तीन घंटे से ज़्यादा नहीं चलते, ठीक है। मैं मुश्किल से उनको चार घंटे तक खींच सकता हूँ, चार घंटे के बाद चार्ज करना ही पड़ेगा, चाहे मैं जितने लो ब्राइटनेस वगैरह पे रखूँ। एंड एक चीज़ ज़रूर है कि मैकबुक की बैटरी लाइफ को टच नहीं कर सकता, वो नौ दस घंटे भी चल जाते कई कंडीशन में, एंड फुल परफॉर्मेंस के साथ, सबसे बड़ी बात यह है। लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी इंप्रूवमेंट है इन माई ओपिनियन। एंड वही परफॉर्मेंस कट की वजह से एक और एडवांटेज, ये लैपटॉप बहुत ज़्यादा शांत है। इस लैपटॉप की हंड्रेड परसेंट फैन स्पीड ना किसी एक नॉर्मल gaming laptop के फिफ्टी परसेंट फैन स्पीड जितनी है। तो इसको समराइज करना थोड़ा सा मुश्किल है इस लैपटॉप को, बिकॉज यहाँ पे जो प्राइस परफॉर्मेंस इशू वगैरह है तो वो सही नहीं बैठता। Because अगर आपको सिर्फ रॉ परफॉर्मेंस चाहिए, आपको एक RTX 4070 laptop चाहिए, आपको एक आई नाइन प्रोसेसर चाहिए, then definitely go for something R O G वगैरह के लैपटॉप्स हो गए। एक gaming laptop, traditional gaming laptop आपको ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देने वाला है फॉर लेसर प्राइस। 3 लाख रुपए पे कर रहे हैं, 2.89 कुछ लाख पे कर रहे हैं, वो मेनली पे कर रहे हैं for the build quality, amazing screen, for the big track pad and form factor भी बहुत ही ज़्यादा स्लिम है, ये सब है। प्लस सैमसंग का भी एक थोड़ा सा टैक्स अपना बन रहा है। एंड यहाँ पे मैं जल्दी से टच करना चाहता हूँ सैमसंग के इकोसिस्टम पे। अगर आपके पास एस ट्वेंटी फोर या फिर कोई भी गैलेक्सी फ़ोन है ना, या फिर टैब है, तो आप इसके इकोसिस्टम को यूज़ कर सकते हैं। आईफोन टू मैकबुक का ट्रांसफर बहुत ही सीमलेस होता है, टेक्स्ट कॉपी करना, फोटो कॉपी वगैरह करना, सेंड करना, तो सेम ये भी फीचर सपोर्ट करता है, लेकिन सिर्फ गैलेक्सी फ़ोन्स वगैरह के साथ। ऑब्वियसली सैमसंग का इकोसिस्टम है, आप जैसे अपने गैलेक्सी टैब को एज ए सेकेंडरी स्क्रीन की तरह यूज़ कर सकते हैं, एज एन एडिशनल स्क्रीन की, मतलब विंडो स्क्रीन की तरह यूज़ कर सकते हैं। तो जो एक बहुत ही क्वालिटी ऑफ लाइफ फीचर्स है ना, वो आपको मिलेंगे अगर आपके पास सैमसंग का फ़ोन वगैरह हो इस लैपटॉप के साथ। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मेरे पास रियलमी है, तो वो मैं ये फीचर सारे यूज़ नहीं कर सकता। तो अगर आप एप्पल के स्क्रीन के शौकीन हैं, एप्पल की बिल्ड क्वालिटी के शौकीन हैं, लेकिन आपको विंडोज़ बेस्ड लैपटॉप ही चाहिए, आपको है ना एप्पल की इकोसिस्टम से प्रॉब्लम है, या फिर आपके पास एक है ना आप एस ट्वेंटी फोर वगैरह ज़्यादा ओन करते हैं, एस टैब वगैरह ज़्यादा ओन करते हैं, this is a good option. इसके सस्ते वर्जन भी आप उनको खरीद सकते हैं। ये बहुत ही कुछ स्पेसिफिक लोगों के लिए, नॉर्मल जनता के लिए नहीं है। Not the best Windows laptop जो मैंने टाइटल में लिखा हुआ है, लेकिन काफ़ी हद तक क्लोज ज़रूर पहुँच जाता है, मतलब मैं ज़रूर इसको ओन करना पसंद करूँगा। Thank you guys for watching this video. इसके बारे में कोई भी सवाल हो तो प्लीज़ कमेंट से मुझे ज़रूर बताना। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब अपने स्वाद अनुसार करते रहे। मैं मिलूंगा आपको अगली बार। Till then bye.